आज आपके लिए श्टोरी में लेके आए हैं राजा नहुस की कहानी रगुबंसियों में एक राजा था नहुस जो बहुत ही वीर और प्रतापी था राजाओं में ये था कि पहले कि राजा युद करके अपनी राजी की सीमाएं बढ़ाया कर देते नहुस राजा ने भी अप्युद करके अपनी राजी की सीमाएं खूब बढ़ाई किसी राजा में इतना समर्थ नहीं था कि वो नहुस का सामना कर सके इस बात कर नहुस को घमन लाया और उसने इंद्र पर आकरमण किया इंद्र पर आक्रमण कर राजा नहुस विजय हुआ इंद्र को जीत लिया और वे श्वर्ग में अपना राज करने लगा स्वर्ग का धन वैभव और तमाम ऐसी चीज़ें देख कर वह अपना अभ्यास और बांकी की चीज़ें बंद कर वहां के तमाम भोग विलास में लिप्त हो गया एक बार वेरत से जा रहा था कि इंद्राणी पर उसकी नजर पड़ी इंद्राणी अपनी वाटिका में भ्रहण कर रही थे राजा नहुस को ऐसा लगा कि इंद्राणी बहुत खुब्सूरत है और हुआ इंद्राणी से विवा करें उसने अपने मंत्री से इंद्राणी के पास ये प्रस्ताव वेजा कि देवी अप तो इंद्र मैं ही हूँ आप मेरे साथ विवा कर लें परन्तु इंद्राणी ने मना कर दिया कि आप राजा जरूर हो लेकिन मेरा विवा हो चुका है अब मैं आपके साथ विवा नहीं कर सकती नहुस नहीं माना उसे इंद्राणी के साथ विवा करने का जैसे जुनून सा बारता वह कई बार इंद्राणी के पास अपना प्रस्ताव भेजता रहा और इंद्राणी मना करती रही जब इंद्रानी उसकी इस बात से काफी परेसान हो गई तो उस छुप चुपा कर इंद्र से किसी तरह मिली जाके और उनको अपनी समस्या बताई इंद्र ने कहा देवी इस बार जब राजा नहुस अपना विवाह का प्रस्ताव भेजे तो आप उसे सविकार कर लेना और उसे एक सर्थ रखना कि यदि आप सत्ते रिसियों के द्वारा पालकी पर चड़के आएंगे जिससे सत्ते रिसियों उठा कर लाएंगे तो हम जरूर आपके साथ विवाह करेंगे नहुस तैयार हो गया वह बड़ा खुस भी हुआ वह सर्ग करा जा था उसने तुरंत रिसियों को आदेश दिया कि कल इंदरानी के मैल चलना है सुभई आ जाना सत्ते रिसियों ने पालकी उठा राजा नहुस उस पालकी पे बैठा उसमें से एक रिसी थोड़ा बुजूर्ग थे जो दीरे-दीरे चल रहे थे नहुस को गुसा आया उन्होंने उसे जल्दी चलने को खा परंत रिसी ने उनकी बात नहीं सुनी तो नहुस ने रिसी को ए वे रिष्यों से वारता लाप करने लगा, वारता लाप जादा बढ़ी और रिष्यों नहुस को स्रापते दिया कि तू स्वर्ग में रहने के लायक नहीं, तू प्रत्थवी लोग का है और प्रत्थवी लोग ही जा, सर्प बंजा और प्रत्थवी लोग में तमाम वर्सों त भटक भटकता रहे इस तरह राजा नहुस को सत्रिश्योनिस राप दे दिया इसके साथ ही श्टोरी कतम होती मिलेंगे अगली श्टोरी में तब तक के लिए नमस्ते